नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज कुमार, आप देख रहे हैं SHEKHAWATI KI JHALAK। मैं लगातार आपको राजस्थान विधानसभा 2023 की सियासी सरगर्मियों के बीच राजस्थान शेखावाटी की विभिन्न सीटों का सियासी समीकरण आपको बता रहा हूं। इसी के बीच आज हम हैं झुंझुनू जिले की मंडावा विधानसभा सीट में। मंडावा विधानसभा सीट वैसे भी कुछ सरगर्मियों वाली सीट है, क्योंकि मंडावा विधानसभा में कांग्रेस की वर्तमान विधायक की साख दांव पर है तो भाजपा की ओर से भाजपा के वर्तमान सांसद की साख दांव पर है। दोनों की साख दांव पर है, इसलिए पूरे जिले की नजर इस विधानसभा सीट पर है। मैंने आपसे वादा किया था कि सुबह निकल करके दिन 11 बजे तक मंडावा विधानसभा के विभिन्न स्टैंडों पर चाय की दुकानों पर चर्चा करने के बाद मंडावा विधानसभा के सियासी समीकरण आपको बताऊंगा। मैं जब सुबह घर से निकल करके मंडावा शहर में आया और मंडावा शहर में घूमने के बाद अब आपके वादे के अनुसार 11 बजे मैं आपको बता रहा हूं कि शहर में घूमा, शहर में जिस तरीके के कहीं कांग्रेस का माहौल है तो कहीं भाजपा का माहौल है, लेकिन जो निष्कर्ष निकला है वो ये है कि भाजपा के सांसद नरेंद्र कुमार लगातार क्षेत्र में सक्रिय थे, दो बार विधायक बने। भाजपा का कमल नरेंद्र कुमार ने खिलाया, लेकिन भाजपा ने उनको सांसद बना दिया। भाजपा ने जब उनको सांसद बनाया तो उनका क्षेत्र बड़ा हो गया और उनको मंडावा विधानसभा क्षेत्र के लोगों से उनकी कंटिन्यूटी कम हो गई। इसी बीच रीटा चौधरी के बात में बात करें तो रीटा चौधरी के समर्थक कह रहे हैं कि रीटा चौधरी जीतेगी, लेकिन बीच ही में चर्चा ये भी है कि जो कर्मचारी रीटा चौधरी को समर्थन नहीं करते हैं उनको रीटा चौधरी ने अपने शासनकाल में, अपने सास आप अपनी कांग्रेस की सरकार के काल में काफी प्रताड़ित करने का काम किया है, ये भी चर्चाएं हैं। इसके साथ ही बात यह भी है कि कर्मचारी वर्ग जो कांग्रेस की गारंटी दी है, ओपीएस की गारंटी दी है, उससे कितना लाभान्वित होता है। इसके साथ ही कांग्रेस एक तरफ खुलकर बगावत का सामना कर रही है कि बिसाऊ के सदीक खान, जो बिसाऊ नगर पालिका के वरिष्ठ पार्षद हैं, उन्होंने कांग्रेस से बगावत कर बीएसपी का दामन था, थाम करके बीएसपी से चुनाव लड़ रहे हैं, तो वो अल्पसंख्यक समुदाय में कितने पेड़ जमा पाते हैं, बीएसपी के प्रत्याशी होने के कारण एससी एसटी समुदाय के कितने वोट ले पाते हैं, ये भी देखने वाले चर्चा होगी। इसी के साथ भाजपा की बात करें तो भाजपा में खुले तौर पर तो कोई बगावत नहीं है, लेकिन जब नरेंद्र कुमार को टिकट मिली थी उसके बाद भाजपा के दो प्रधान, अलसीसर के पूर्व प्रधान गिरधारी लाल खीचड़ एवं झुंझुनू की पूर्व प्रधान सुशीला सीगड़ा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर असंतुष्ट असंतोष जाहिर किया था। उसके बाद भाजपा के आलाकमान ने उससे बात करके उनको डैमेज कंट्रोल कर लिया, लेकिन वो चुनाव में किस तरीके की ईमानदारी से उनके साथ लग पाते हैं ये भी देखने वाला होगा। लेकिन जिस तरह सियासी पारा मंडावा विधानसभा क्षेत्र का है, उनको देख करके ये लगता है कि इस बार मंडावा विधानसभा क्षेत्र का चुनाव बड़ा दिलचस्प होने वाला है। वैसे भी जब रीटा चौधरी और नरेंद्र कुमार के बीच चुनाव होता है तो चुनाव दिलचस्प भी होता है। कभी साढ़े बारह सौ से, कभी साढ़े तेईस सौ से चुनाव जी का परिणाम रहता है। इस बार भी परिणाम कुछ वैसा ही रहने वाला है। बाकी देखते हैं कि रीटा चौधरी दोबारा रिपीट हो पाती है या नरेंद्र कुमार खिचड़ दूसरी बार भाजपा का कमल खिला पाते हैं। ये तो जब तीन दिसंबर को परिणाम आएगा तभी देखने वाला होगा। बाकी आपके अन्य विधानसभा क्षेत्रों की अपडेट भी, आपका निष्कर्ष भी हम आपको इसी तरीके से बताएंगे। आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।